सो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अबाउट my to trades. एक ट्रेड जो मैंने twenty fifth of Feb bank Nifty futures में ट्रेड किया हुआ था, उसमें अराउंड 32,000 के आसपास, 32,400 के आसपास हमने कमाया था। उसका रियल टाइम क्लिप मैंने टेलीग्राम पे डाल दिया था उसी दिन पे। I was travelling, तो वहाँ पर नेटवर्क इशू था, इंटरनेट का इशू था, हिल स्टेशन था, तो मैं उसका रियल टाइम वीडियो पोस्ट नहीं कर सकता था। तो हमने डिस्कस किया टेलीग्राम पे, आप लोगों से मैंने वोट मांगा और आपने कहा कि इसका एक्सप्लेनेशन पार्ट चाहिए तो आप सैटरडे को पोस्ट कर दो, मैंने I will reach my office. So हम बात करने वाले हैं सबसे पहले उसके बारे में कि मैंने फ्यूचर्स में ट्रेड किया था, ऑलमोस्ट सेवन मिनट्स टू एट मिनट्स के अंदर मैंने 32,400 के आसपास मैंने बुक किया हुआ था। क्या सेटअप था? सेटअप बहुत सिंपल था ट्रेडर्स। देखिए यहाँ पर मुझे एक ब्रेकडाउन दिख रहा था, okay, that was my breakdown. अब जनरली आपको पता है कि back to back red candles होती है तो मैं यहाँ पर शॉर्ट नहीं करता हूँ, I wait for pull back. अब अगर हम पुल बैक की बात करें तो रफली ये लेवल्स पे यहाँ पर आपको एक ट्रेंडी दिख रहा होगा कि एक रिवर्सल पैटर्न भी है, क्लियरली यहाँ पर दिख रहा है कि हाँ बॉस, यहाँ के बदले हमने लाइक ये that was the breakdown, ये आपका ब्रेकडाउन था। ब्रेकडाउन यहाँ पर शॉर्ट करने से बदले मैंने यहाँ पर एक पुल बैक आया, इसको रीटेस्ट किया, जिसको हम बोलते हैं क्या, लास्ट केस। कमेंट सेक्शन में कोई लास्ट केस लिख देता है तो ये लास्ट केस नहीं है, it's a last kiss setup. ये फॉरेक्स में यूज किया जाता है वर्ड। एक्चुअल में अगर हम इंडियन मार्केट में बात करें तो इसको बोला जाता है retest of trend line. Okay, forex में बोला जाता है इसको लास्ट केस और हम इंडियंस इसको बोलते हैं रीटेस्ट ऑफ ट्रेंड लाइन। तो यहाँ पर रीटेस्ट हुआ 13-14 के आसपास मैंने ट्रेड लिया हुआ है, आप स्नैप भी देख लीजिए, आपके स्क्रीन पे आ रहा होगा, नहीं तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर मैंने रियल टाइम क्लिप भी डाला हुआ है, एग्जैक्टली उसमें टाइम्स एंड ऑर्डर सब कुछ मैंने बताया हुआ है। 13-14 पे मैंने शॉर्ट किया था, दैट वाज सिंपल रीजन कि हाँ चलो ब्रेकडाउन यहाँ लास्ट के दिया, ये तो हो गया चलो रीजन नंबर वन। रीजन नंबर टू क्या था कि मैंने शॉर्ट सोचा, देखो मार्केट तो क्लियरली डाउन ट्रेंड है, इसमें मेरे को आपको एक्सप्लेन नहीं करना है, बट स्टिल लॉजिकल क्या था कि मैं यहाँ पर शॉर्ट देख रहा था। देखो मार्केट यहाँ पर क्लियरली यहाँ पर रिजेक्ट कर रहा है, that was rejection point, that was rejection point, that was rejection point. मतलब क्या है, मार्केट ऊपर के लेवल से लोअर हाइज बना रहा है, रिजेक्ट करते हुए नीचे की तरफ आ रहा है। तो जनरली मुझे यहाँ शॉर्ट करना चाहिए था, बट अनफॉर्चुनेटली मुझसे वो अपॉर्चुनिटी छूट गई। उसके बाद यहाँ पर फॉल आया और रिटेस्ट में मैंने फाइनली ब्रेकडाउन के हिसाब से मैंने यहाँ पर शॉर्ट किया। रीजन नंबर टू वॉज कि ये मेजर जो रेजिस्टेंस लाइन्स है वहां से क्लियरली रिस्पेक्ट करते हुए नीचे की तरफ मार्केट क्लियरली स्मूथली फॉल कर रहा था। That was reason number two. Reason number three, यहां पर ही एग्जैक्टली लास्ट किस पे मैंने क्यों शॉर्ट किया उसका भी बहुत लॉजिकल रीजन है। अगर आप यहां पर ध्यान देते हो ट्रेडर्स, अगर मैं ऊपर से यहां से जहां से एक्चुअल फॉल स्टार्ट हुआ, मतलब शॉर्ट टर्म फॉल स्टार्ट हुआ, अगर मैं फीबो लगाता हूँ बॉटम तक, ये आपको बॉटम दिख रहा होगा मेरे ट्रेड लेने से पहले, ऐसा जब मैं मार्केट देख रहा तब मार्केट ऐसा था, तो यहाँ पर आपको क्लियरली दिख रहा होगा 50% का यहाँ पर रिजेक्शन आ चुका है। 50% से प्रोबेबिलिटी इज वेरी हाई, मैंने आपको बहुत बार ऑलरेडी बताया हुआ है। यहाँ से प्रोबेबिलिटी होती है कि बॉस मार्केट नीचे की तरफ फॉल कर देगा। तो देखिए ये थर्टीन थर्टीन की कैंडल है, थर्टीन फोर्टीन पे मैंने फाइनली डिसाइड किया मुझे अब यहाँ पर शॉर्ट कर देना चाहिए। मार्केट नीचे गया, फिफ्टी परसेंट का रिजेक्शन लिया और नीचे की तरफ फॉल कर लिया। टारगेट एंड स्टॉप लॉस, अब मैंने वो कॉन्ट्रैक्ट जो मैंने ट्रेड किया था वो था फैब कॉन्ट्रैक्ट। अब अनफॉर्चुनेटली जीरोधा में हमारे पास वो कॉन्ट्रैक्ट अब नहीं दिखेगा, तो मैं मार्च के हिसाब से आपको जो करंट है मैं आपको बता देता हूँ। देखो यहाँ पर हमने शॉर्ट किया था थर्टीन फोर्टीन के आसपास, ऊपर का मैंने ये लेवल्स के आसपास एक्सपेक्ट किया था कि मैं स्टॉप लॉस दूंगा, उससे ज़्यादा नहीं दूंगा। क्यों? उसका भी रीज़न है। देखो ये था एक सपोर्ट लेवल, ठीक है, शॉर्ट टर्म सपोर्ट। जब मार्केट ऊपर की तरफ आएगा तो यहाँ पर एक बाउंस ले सकता है, यहाँ पर रिजेक्शन आ सकता है। मार्केट डायरेक्टली रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं करता है, थोड़ा अपसाइड जाएगा, रिट्रेस करेगा, उसके बाद जाके ब्रेक कर सकता है। तो ये लेवल्स का मेरा स्टॉप लॉस एक्सपेक्टेशन था। टारगेट मैंने क्या लगाया था, सिंपल जैसे कि आपको पता है सपोर्ट लेवल का, that was the support level. अब यहाँ पर कंफ्यूज मत हो जाना कि सर यहाँ पर डेटा अलग है, बट जो आपने वहां पर वीडियो शेयर किया था वो डेटा अलग है। मैं आपको ऑलरेडी यहाँ पर बता देता हूँ, ये मार्च का फ्यूचर है और जो मैंने ट्रेड किया था वो फैब का। अब एक्सपायरी के बाद वी डोंट गेट फैब का डेटा, हमको फ्यूचर नहीं मिलेगा। अगर हम यहाँ पर भी सर्च करते हैं bank nifty तो यहाँ पर हमको फैब का नहीं मिलेगा, नहीं तो इसलिए मैं आपको फैब पे एक्सप्लेन करते थे, अब है ही नहीं ऑप्शन, तो what we can do. So this was the support level, यहाँ पर मैंने अपना टारगेट लगाया, ऊपर का मेरा स्टॉप लॉस था। These were three basically reason जो मैंने यहाँ पर शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी पे सेवन मिनट्स पे मैंने थर्टी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड के आसपास मैंने बुक कर दिया। एक तो ये हो गया। दूसरा जो मुझे आपको एक्सप्लेन करना था वो था कि शॉर्ट स्ट्रैंगल के अंदर Upstox अकाउंट में जो कल ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ फेब जब मार्केट ऑलमोस्ट पौने पाँच percent, four point seven five percent इतना अच्छा खासा फॉल हो रहा है, ट्रेंडी मार्केट चल रहा है, still I was able to make good money by trading short strangle. Short strangle कब यूज करते हैं? जब मार्केट साइडवेज होता है, एक्सपेक्टेशन होती है कि हाँ मार्केट कुछ सौ दो सौ पॉइंट ऊपर नीचे होगा, बस पूरा दिन साइडवेज चलेगा। उसके बावजूद भी मैंने ये स्क्रीनशॉट है और इसका मैंने रियल टाइम में मैंने ऑलरेडी कल टेलीग्राम पे आप लोगों के साथ शेयर किया था एग्जैक्टली डिटेल्स के साथ कि कब कब मैंने ट्रेड किया और कब मैंने इसको एग्जिट किया, सब कुछ डिटेल मैंने आपको दिया हुआ है। उसी का एक स्नैप है, ये, ये लैपटॉप से लिया हुआ स्नैप है जिसमें आपको टाइम वगैरह भी दिखेंगे एग्जैक्टली कब एग्जिट किया था मैंने, कब एंट्री की थी, इसलिए मैंने ये स्नैप आपके साथ शेयर कर रहा हूँ मैं। देखो यहाँ पर ध्यान दो ट्रेडर्स कि कब कब ट्रेड करना है शॉर्ट स्ट्रैंगल में, हर टाइम नहीं होता है शॉर्ट स्ट्रैडल के अंदर ट्रेड करने का। यहाँ पर देखो मॉर्निंग में मैंने नाइन एटीन में जब प्रीमियम ऑलमोस्ट सात सौ के आसपास चल रहा था, 700 आप समझ रहे हो प्रीमियम कितना होता है, पाँच दिन में इस 700 को ऑलमोस्ट ज़ीरो होना है, तो ये बहुत ज़्यादा कम टाइम है, प्रीमियम बहुत ज़्यादा महँगे हैं। आईवी जो है 30 प्लस चल रही थी मॉर्निंग में 918 के आसपास, 35,500 का पुट एंड कॉल। तो सिंपल सा फंडा है, मैंने यहाँ पर शॉर्ट स्ट्रेटजी यूज़ किया, एडजस्टमेंट की कुछ ज़रूरत नहीं पड़ी, तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि मैंने उसको एग्जिट कर दिया। उसके बाद मैंने छोड़ दिया, अराउंड सिक्स के का मेरा प्रॉफिट था ये टाइम पे, और मैंने मार्केट देखना छोड़ दिया क्योंकि मैं ट्रैवल कर रहा था। जब देखा मैंने मार्केट ओपन करके ऑलमोस्ट साढ़े ग्यारह बजे, आप देखो यहाँ पर आपको दिखा, दिखा देता हूँ मैं कल की डेटा अगर हम लोग देखते हैं तो देखो मार्केट यहाँ ओपन हुआ, क्लियरली फॉल कर रहा है। मैंने नेक्स्ट ट्रेड ऑलमोस्ट यहाँ पर आपको दिख रहा होगा 1143 पे मैंने डाली थी, नेक्स्ट ट्रेड यहाँ पर ऑलमोस्ट ये लेवल्स पे, ओके, यहाँ पर जाके मैंने नेक्स्ट शॉर्ट स्ट्रेडल की strategy यूज की। क्यों, क्या रीजन है इसके पीछे, जब मार्केट मुझे दिख रहा है इतना गिर चुका है उसके बाद भी शॉर्ट स्ट्रेडल क्यों यूज किया मैंने? देखो ट्रेडर्स, मार्केट ओपन हुआ है 35,800 के आसपास, राइट, 35,800 के आसपास ओपन होने के बाद मार्केट ने तकरीबन 900 पॉइंट का फॉल दिखाया है वन वो, वन गो में, ठीक है, 900 पॉइंट का फॉल दिखाया। तो अब मार्केट कहीं ना कहीं तो थोड़ा रिट्रेसमेंट या अपसाइड मोमेंटम या थोड़ा साइडवेज दिखाएगा, राइट। मैं ये एक्सपेक्ट नहीं करता हूँ कि यहाँ से टर्न कर देगा या यहाँ से और ज़्यादा फॉल होगा। मेरा एक्सपेक्टेशन था कि मार्केट यहाँ पर थोड़ा टाइम हॉल्ट करेगा, थोड़ी कंफ्यूजन क्रिएट करेगा, फिर अप साइड या डाउन साइड ब्रेक करेगा। मेरी ये एक्सपेक्टेशन थी, क्योंकि हज़ार पॉइंट bank nifty में गिरना it's not a normal day, it's a like बहुत न्यूज़ है, इश्यूज हैं, ये वो चीज़ें दस, उसको हम डिस्कस नहीं करेंगे अभी। जस्ट थिंकिंग मेरी ये थी कि बॉस इतना मार्केट गिर चुका है तो अब मार्केट कुछ समय तक साइडवेज रह सकता है, और एग्जैक्टली वैसा हुआ। ये लेवल्स पे आपको दिख रहा होगा मार्केट थोड़ा साइडवेज हुआ, थोड़ा नीचे की तरफ फॉल, और फाइनली देखो ये एक अप मूव आया है। यहाँ पर ध्यान देना ट्रेडर्स, कौन सी कैंडल है, 1153, 1154 के आसपास, और मैंने एग्जिट कहाँ किया है ये आपको दिख रहा है 1154। क्यों एग्जिट कर दिया मेरा और प्रॉफिट कैसे हो गया। और यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज ध्यान दीजिए आप, बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता रहा हूँ शॉर्ट स्ट्रैडल के अंदर। मैंने ये 1143 पे यहाँ पर आपको पुट दिख रहा होगा, मार्केट नीचे जा रहा है मतलब पुट को भागना चाहिए। मैंने इसको शॉर्ट किया था 750 पे, ओके। और इसमें से जब मेरा ऑलमोस्ट 6000 का इसमें भी प्रॉफिट था रफली, तो मैंने पैसा किसमें ज़्यादा कमाया, पुट के अंदर कमाया। इसको मैंने बेचा 750 के आसपास, इसको मैंने एग्जिट किया 624 के आसपास, 625 के आसपास। तो मतलब जो majority of money I made in this trade was in put. क्यों इसमें पैसा कमाया? लॉजिक बहुत सिंपल है, मार्केट नीचे की तरफ जा रहा है तो डिमांड किसमें आएगा, पुट के अंदर आएगा। और मार्केट 900 पॉइंट नीचे की तरफ है तो सब लोग क्या करेंगे, सब लोग पुट को खरीदेंगे। अगर डिमांड ज्यादा है, सप्लाई लेट से लिमिटेड है, तो इसमें डिमांड ऑब्वियसली प्राइस को हाइक होना है, प्राइस को थोड़ा हाइक हो गया और यहाँ पर मार्केट थोड़ा ऊपर की तरफ निकला, तो सबसे ज्यादा डैमेज किसको होगा, पुट के वैल्यू को होगा। और अगर आप यहाँ पर ध्यान देते हो, मैंने कल के ट्रेड में, जो ये मेरा ट्रेड है, मैंने कल के इसमें और जो लास्ट सेकंड ट्रेड, जो मैं इसी ट्रेड की बात कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर ध्यान दीजिए 34,900 का कॉल मैंने कितने पे शॉर्ट किया था, 772। इसको मैंने एग्जिट कितने पे किया, 838। मतलब इसमें मैंने लॉस किया। मेरा प्रॉफिट इसलिए हुआ क्योंकि यहाँ पर पुट की वैल्यूएशन जल्दी डाउन हो गई। क्यों जल्दी डाउन हो गई? क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हीटेड थी। मार्केट 900 पॉइंट डाउन है तो जनरली लोग क्या करेंगे, सब पुट को बाय करेंगे। पुट को डिमांड ज़्यादा आ गई, मतलब उसका आपका पी रेशो ऊपर की तरफ आ गया, पी रेशो बोल रहा हूँ, वहाँ पर आपका आईवी ऊपर की तरफ आ गया, आईवी ऊपर की तरफ आ गया मतलब महंगे होने लगे। यहाँ पर हमको शॉर्ट करके पैसा बनेगा, बाइंग करके पैसा नहीं बनेगा। देखो कल का मार्केट यहाँ पर अगर आप सिंपली लेट से जैसे मैंने 35,400 का पहले कॉल और पुट शॉर्ट किया था या जो भी एक्स वाई जेड, अगर आप 35,000 का कॉल एंड पुट दोनों बाय भी कर देते तो आपका बहुत अच्छा पैसा बनता था। बट स्टिल मैं बाइंग में ज़्यादा कंफर्टेबल फील नहीं करता हूँ क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा एडजस्टमेंट्स की ज़रूरत पड़ जाती है। कभी कभी अगर मार्केट साइड होता है, नोबडी नोज कि मार्केट इतना नीचे तक आएगा, तो इट्स बेटर मैं ज़्यादा जो मेरा हाथ बैठ रहा है और कॉन्फिडेंस फील कर रहा हूँ वो मैं शॉर्ट स्ट्रेडल में फील कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि वहां पर एडजस्टमेंट करते हुए बहुत सिंपल वे में पैसे बन जाते हैं। अब दोनों मैंने अच्छे टाइम पे ट्रेड किए तो मुझे यहाँ पर एडजस्टमेंट की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी। एडजस्टमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती तो मैं लिमिटेड प्रॉफिट लेके निकल जाता हूँ। मैंने लास्ट टू लास्ट मंडे वाला जो वीडियो था, जिस दिन मैंने bank nifty में ट्रेड नहीं किया था, उस दिन भी आपने देखा था अराउंड मेरी एक्सपेक्टेशन थी 5000 के आसपास, वो मुझे मिल गया, मैंने एग्जिट कर लिया। तो आपको भी ये ध्यान रखना है, जब मार्केट आपको मौका नहीं दे रहा है एडजस्टमेंट करने का तो आपको छोटे प्रॉफिट लेके निकल जाना है। जब मार्केट रॉन्ग आपको साबित करता है, वन वे में घूमना स्टार्ट करता है, तब एडजस्टमेंट ट्रेड करो और ज़्यादा पैसा आप कमा सकते हो। थर्ड आपका सवाल ये रहता है कि मैंने शॉर्ट स्ट्रेडल में ट्रेड किया, एडजस्टमेंट करता हूं और मेरा बड़ा लॉस होता है। तो देखो, एक तो मैंने आपको बता दिया आपको हर दिन एडजस्टमेंट्स के ऊपर काम नहीं करना, जब मार्केट में जरूरत होती है तब करनी है। अब मैं ट्राई करूंगा मंडे या ट्यूसडे। अब एक्चुअली इशू ये है कि मेरे ये वाले अकाउंट में जो मेरा Upstox अकाउंट है इसमें 90 डे सेटलमेंट आ चुकी है, तो पूरे फंड्स मेरे पास रिटर्न आ चुके हैं। अब मुझे स्टेप बाय स्टेप फिर अगेन छोटे छोटे अमाउंट से ट्रांसफर करना पड़ेगा। तो शायद मैं इसमें नहीं, Fyers के अकाउंट में कुछ ट्रेड करूंगा, मैं आपको अपडेट करूंगा। एक प्रैक्टिकली मैं अगेन ट्राई करूंगा और इस सिचुएशन में ट्राई करूंगा जहां पर एडजस्टमेंट की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा हाई हो, तो मैं आपके सामने एक लाइव ट्रेड करूंगा। एडजस्टमेंट भी देखो मैं कैसे करता हूं, स्टेप बाय स्टेप आप उसमें से सीख जाओगे। हर दिन हर टाइम ज़रूरत नहीं पड़ती है स्ट्रेडल के अंदर आपको एडजस्टमेंट करनी है। इनफैक्ट आप एज एन बिगिनर मैं आपको कहूँगा कि बहुत अच्छी बात है अगर एडजस्टमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती है तो आप छोटा प्रॉफिट लेके निकल जाओ। जब ज़रूरत पड़ेगी पहले प्रैक्टिस करो, उसके बाद ट्रेड करना स्टार्ट करो। आई होप जीरोधा के अकाउंट में जो मैंने ट्रेड किया था ट्वेंटी फिफ्थ फैब मैंने वो क्लियर कर दिया है। ट्वेंटी सिक्स फैब पे जो मैंने आपको ये ट्रेड्स बताया, दो ट्रेड्स मैंने किए थे वो भी क्लियर कर दिया है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर देना। मंडे से रेगुलर वीडियोस आने वाले हैं। मैं ट्रैवल कर रहा था लगभग पूरा वीक, तो इसलिए वीडियोस रेगुलर नहीं थे और ये मैंने आपको ऑलरेडी अपडेट कर दिया था on Tuesday's video. Thanks for watching, will see you in the next video.